नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे और आपके YouTube channel online earning store में। आज के इस वीडियो में मैं आपको Airtel Payment Bank Aeps service का रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। Airtel Payment Bank CSP का एईपीएस सर्विस का रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, Airtel Payment Bank CSP का एईपीएस सर्विस कैसे चालू करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपके पास एयरटेल का लाफो सिम कार्ड होना चाहिए और आपके स्मार्टफोन में एयरटेल का मित्रा ऐप डाउनलोड होना चाहिए, तभी जाकर आप Airtel Payment Bank का एईपीएस सर्विस का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और Airtel Payment Bank CSP का एईपीएस का सर्विस चालू कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एयरटेल का जो मित्रा ऐप है तो डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में एयरटेल के मित्रा ऐप को आपको ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप एयरटेल मित्रा ऐप को ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि एयरटेल मित्रा और नीचे आपको यहाँ पर बताया जा रहा है लाफो नंबर। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो आपका एयरटेल का लाफो सिम कार्ड का मोबाइल नंबर है तो वह मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा एयरटेल का लाफो सिम कार्ड का मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो मैंने मेरे एयरटेल के लाफो सिम कार्ड का मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि लाफो पासवर्ड। तो आपको क्या करना है, जो आपका एयरटेल का लाफो सिम कार्ड का पासवर्ड है तो उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मैं क्या करता हूँ, मेरे लाफो सिम कार्ड का पासवर्ड यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर नीचे आपको यहाँ पर बताया जा रहा है सबमिट। तो आपको क्या करना है, सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, साइड में ले लेना है। जैसे ही आप साइड में लेते हो तो ऊपर आपको यहाँ पर बताया जा रहा है एयरटेल पेमेंट्स बैंक और नीचे बताया जा रहा है बैंक है पर अलग है। उसके बाद में यहाँ पर नीचे बताया जा रहा है लॉगिन। तो आपको क्या करना है, इस लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगा। तो आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन को कट कर देना है। जैसे ही आप नोटिफिकेशन को कट करते हो तो ऊपर आपको यहाँ पर बताया जा रहा है Airtel payments bank retailer login और नीचे यहाँ पर बताया जा रहा है इंटर लॉगिन डिटेल्स और नीचे यहाँ पर आपको बताया जा रहा है लाफो नंबर। तो मेरा ऑलरेडी ही यहाँ पर लाफो नंबर यहाँ पर इंटर है या फिर मेरा ऑलरेडी लाफो नंबर यहाँ पर आ गया है। उसके बाद में यहाँ पर नीचे बताया जा रहा है कि पासवर्ड। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो आपका Airtel Payment Bank CSP का जो पासवर्ड है तो उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, मेरे Airtel Payment Bank CSP के पासवर्ड को एंटर कर लेता हूँ। तो मैंने मेरे Airtel Payment Bank CSP के पासवर्ड को यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद में नीचे आपको यहाँ पर बताया जा रहा है लॉगिन। तो आपको क्या करना है, लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो Airtel Payment Bank CSP का डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा। तो जो भी Airtel Payment Bank के सीएसपी में सर्विसेज है तो पूरी सर्विसेज आपको यहाँ पर शो होगी, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो Airtel Payment Bank CSP में इतनी सर्विसेज आपको मिलती है। उसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे लेना है। जैसे ही आप नीचे लेते हो तो नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो होगा AEPS, और यहाँ पर आपको साइड में बताया जा रहा है कि आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम। तो आपको अगर से Airtel Payment Bank AEPS service का रजिस्ट्रेशन अगर से करना है, आपको अगर से Airtel Payment Bank CSP का AEPS service अगर से चालू करना है तो आपको क्या करना है, इस आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद में ऊपर बताया जा रहा है कि आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम मतलब कि AEPS, और नीचे यहाँ पर बताया जा रहा है कि इंटर रिटेलर आधार नंबर। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो भी आपका आधार नंबर है तो आपको यहाँ पर आपका आधार कार्ड का नंबर इंटर कर देना है। तो मैंने मेरा आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर इंटर कर दिया है। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि मोबाइल नंबर, तो आपका जो भी एयरटेल का लापू सिम कार्ड का मोबाइल नंबर है तो वो मोबाइल नंबर यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि गेट ओटीपी, तो आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके लापू सिम कार्ड पर एक ओटीपी आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देना है। तो जैसे ही आप उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करते हो, नीचे आपको एक यहाँ पर ऑप्शन शो हो रहा है प्रोसीड, तो आपको क्या करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर ऊपर एक बॉक्स रहेगा, तो आपको क्या करना है, उस बॉक्स पर चेक मार्क लगाना है। जैसे ही आप बॉक्स पर चेक मार्क लगाओगे तो यहाँ पर आधार जैसा थंब जैसा आपको एक यहाँ पर सिंबल दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, आपका जो भी बायोमेट्रिक डिवाइस है तो आपका बायोमेट्रिक डिवाइस आपको आपके स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर लेना है। तो मैंने मेरा मंत्रा का बायोमेट्रिक डिवाइस मेरे स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर लिया है। उसके बाद में आपको क्या करना है, इस आधार के थंब के ऑप्शन पर या फिर इस आधार के इस थंब के सिंबल पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस थंब के सिंबल पर ऑप्शन पर क्लिक करोगे उसके बाद में यहाँ पर आपको बताया जा रहा है place any finger one scanner. तो मैं क्या करता हूँ, मेरे मंत्रा के बायोमेट्रिक डिवाइस पर मेरा फिंगर लगा देता हूँ। जैसे ही मैं मेरे मंत्रा के बायोमेट्रिक डिवाइस पर मेरा मैं फिंगर लगाऊंगा तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि यहाँ पर बताया जा रहा है लोडिंग। उसके बाद में यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम, नीचे बताया जा रहा है कि cash withdrawal, mini statement, balance inquiry, send to bank, और यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक्टिविटी लॉग। तो यहाँ पर मैंने Airtel Payment Bank AEPS service का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है और Airtel Payment Bank CSP का AEPS service भी चालू कर लिया है। तो जैसे कि आपको यहाँ पर पूरे ऑप्शन शो हो रहे हैं कि आप Airtel Payment Bank CSP के AEPS service के द्वारा कैश विड्रॉल कर सकते हो, मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हो, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार बैक लेता हूँ। जैसे ही मैं बैक लेता हूँ उसके बाद में मैं आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो लोडिंग ले रहा है। उसके बाद में यहाँ पर जो भी AEPS की सर्विसेज है तो पूरी AEPS की सर्विसेज ओपन होकर आ गई है। तो इस तरीके से आप Airtel Payment Bank AEPS service का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, या फिर इस तरीके से आप Airtel Payment Bank CSP का AEPS service चालू कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि Airtel Payment Bank CSP का AEPS service का रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, Airtel Payment Bank CSP का AEPS service कैसे चालू करते हैं। और आपको अगर से Airtel Payment Bank CSP का AEPS service अगर से लेना है, Airtel Payment Bank का CSP अगर से आपको अगर से लेना है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर और कॉलिंग नंबर मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप मुझे कॉल करके व्हाट्सअप करके आप मुझसे Airtel Payment Bank का CSP ले सकते हैं। Airtel Payment Bank का AEPS service आप मुझसे ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर से अच्छा लगा होगा तो वीडियो को प्लीज़ करके लाइक करो। आपके दिल में जो भी सवाल होगा नीचे कमेंट्स के माध्यम से मुझे प्लीज़ करके ज़रूर से बताओ। और अभी तक आपने online earning store YouTube channel को सब्सक्राइब अगर से नहीं किया होगा तो जरूर करो। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए online earning store YouTube channel.